Good morning students, lecture three में आप सभी का स्वागत है। Lecture 1 और Lecture 2 में हमने क्या पढ़ा था? तो Lecture 1 में हमने देखा था इंट्रोडक्शन ऑफ ऑडिटिंग, ठीक है। फिर Lecture 2 में मैंने आपको सिखाया था कि ऑडिटिंग क्यों किया जाता है, what is the purpose of audit. तो उसमें हमने एक पर्पस देखा था कि फाइनेंशियल ऑब्जेक्ट। तो फाइनेंशियल ऑब्जेक्ट तक हमारा ख़त्म हो गया था। अभी फाइनेंशियल ऑब्जेक्ट मतलब क्या होता है, मतलब फाइनेंशियल ऑडिट मतलब क्या होता है कि जहाँ पे हम फाइनेंस के रिलेटेड सारी चीज़ें चेक करेंगे। अभी फाइनेंस के रिलेटेड क्या चीज़ें चेक कर सकते हैं, तो बैलेंस शीट हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो गया, तुम्हारा ट्रेडिंग अकाउंट हो गया, तुम्हारा फिर कुछ कैश फ्लो स्टेटमेंट हो गया and other notes to account. ये सब चीज़ें चेक करना प्राथमिक जिम्मेदारी किसकी है, ऑडिटर की है, ठीक है। लेकिन इसको बनाने की जिम्मेदारी किसकी है, तो मैनेजमेंट की है, क्योंकि ऑडिटर तो ईयर ख़त्म होने के बाद आ रहा है ना। मतलब when accountancy ends auditing will be start. आप क्या याद रखोगे, when accountancy ends auditing will be start, मतलब जब अकाउंटेंसी ख़त्म होता है उसके बाद ही ऑडिटिंग स्टार्ट होता है, ठीक है। अकाउंटेंसी कब स्टार्ट होता है, तो फर्स्ट ऑफ अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक, ठीक है। उसके बाद क्या स्टार्ट होता है, ऑडिट। मतलब पहले मैनेजमेंट अपना अकाउंट बना के प्रिपेयर कर लेगा, उसके बाद ही हम ऑडिट कर सकते हैं। ऑडिट किस चीज़ का हो सकता है, तो फाइनेंशियल आइटम्स का। अभी फाइनेंशियल आइटम्स या फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब क्या, तो बैलेंस शीट बोलो, नोट्स टू अकाउंट बोलो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बोलो, ट्रेडिंग अकाउंट बोलो, ये सब तुम्हारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कवर होगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमने देखा था कि हमारा मेन ऑब्जेक्ट क्या होगा कि ये जितने भी फाइनेंशियल आइटम्स है उसको प्रॉपरली चेक करके रिव्यू करना, if you are a auditor. और ऑडिटर नॉर्मली कौन होता है, तो प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट, जिसके पास सीए का डिग्री होता है वो लोग ऑडिट कर सकते हैं नॉर्मली। हर केस में ये ज़रूरी नहीं है। वैसे केसेस कौन से हैं जहाँ पे सीए नहीं होगा फिर भी ऑडिट कर सकते हैं, वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है। लेकिन एक मेन ऑब्जेक्ट याद रखो कि ऑडिट करने का सबसे पहला जिम्मेदारी किसका होगा, तो मैनेजमेंट का होगा। मैनेजमेंट ऑडिटर को अपॉइंट करेगा और वो ऑडिट होगा। तो चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं इंसिडेंटल ऑब्जेक्ट। दूसरे छोटे मोटे ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, तो detection and prevention of error. जब भी आप कोई भी चीज़ चेक करते हो ना, तो चेक करते करते आपको क्या मिलती है, बहुत सारी एरर्स मिलती है, ठीक है। तो वो एरर्स आई तो वो एरर्स को आप एलिमिनेट कीजिए। एलिमिनेट कीजिए मतलब कम कीजिए या तो फिर उसको दूर करने की कोशिश कीजिए। तो detection of detection of detection and prevention of errors. Incidental object of an audit is detection of error. Incidental मतलब ये प्राइमरी ऑब्जेक्ट नहीं है। प्राइमरी ऑब्जेक्ट ऑडिट करने का क्या होगा, तो टू बी चेक। क्या होगा, प्राइमरी ऑब्जेक्ट हमारा क्या होगा हमेशा ऑडिट करने का कि हम क्या करेंगे, चीज़ों को चेक करेंगे, ठीक है। चेक करने के बाद उसका हम क्या देंगे, रिव्यू देंगे। रिव्यू ऑडिटर को बुलाते क्यों है, क्योंकि ऑडिटर क्या करता है, रिव्यू करता है। किस चीज़ का रिव्यू करता है? तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स का, कि जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स आपने बनाई है वो अप टू द डेट है क्या, वो ट्रू एंड फेयर व्यू है। ये रिव्यू देने का काम एक ऑडिटर का होगा, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट का होगा, ठीक है। लेकिन वो जब वो रिव्यू कर रहा था ना, तो उसको अकाउंट्स में क्या मिल गया, कुछ एरर्स मिल गए, ठीक है। तो वो एरर्स को एलिमिनेट करने का काम भी उनका है। क्या लिखा है देखिए, incidental object of audit is detection of error. Error may be defined as mistake. Error का मतलब क्या होता है? मिस्टेक ड्यू टू नेग्लिजेंसी, ठीक है, इग्नोरेंस की वजह से हो गया, बट विदाउट एनी इंटेंशन, ध्यान देना, without any intention of cheat. मतलब ये एरर इसलिए हुआ क्योंकि हमें कुछ चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं थी। लाइक फॉर एग्जांपल समझो आपने कोई अकाउंटेंट को रखा है, उसको डेबिट क्रेडिट का नॉलेज प्रॉपर नहीं है, शायद वो फर्स्ट टाइम जॉब कर रहा है या तो फिर वो नया नया है, फ्रेशर है, अभी काम को सीख रहा है। तो जब भी हम कोई काम को सीखते हैं तो एरर होना स्वाभाविक है, मतलब एरर हो ही सकता है, ठीक है। तो वो एरर अगर होगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बाद में ऑडिटर आके उसको रेक्टिफाई करवा देगा। तो क्या लिखा है देखो, incidental object of audit is detection of errors. Errors may be defined as mistake due to negligency but without any intention to cheat. हमारा मेन ये इंटेंशन नहीं था कि हम किसी को चीट करें। Error may be arise at various stage, different different stages में एरर्स हो सकते हैं। In accounting records errors arise due to carelessness of the check, due to ignorance of the principle of account. Principle of account को हमने प्रॉपर फॉलो नहीं किए, जो वो हमारे थ्री गोल्डन रूल्स थे, जैसे कि हमारे तीन गोल्डन रूल कौन से कौन से होते हैं, तो पर्सनल, रियल एंड नॉमिनल। उसके जो भी रूल्स है वो हमने प्रॉपरली फॉलो अप नहीं किए, तो भी आपके अकाउंट्स में एरर आ जाएगा। The former are the called as clerical error and later and called as error of principle. If the error are not detected, the financial statement may not give true and fair view. अगर आपने एरर को क्या नहीं किया, डिटेक्ट नहीं किया, तो आपका financial statement 100% true and fair नहीं होगा। मतलब आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब आप चेक कर रहे हो एज अ ऑडिटर, तो आपको ये भी ध्यान रखना है क्या सारे रूल्स एंड रेगुलेशन, क्या सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, क्या सारे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स सब फॉलो किए हैं या नहीं किए। नहीं किया है मतलब ये अकाउंट्स में कुछ एरर रह गई है, ठीक है, तो वो एरर को एलिमिनेट कीजिए, कम करने की कोशिश कीजिए। ओके, आई होप यहाँ तक आपको समझा रहेगा। थोड़ा सा भी और हम आगे देखते हैं क्या लिखा है। देखो, detection and prevention of fraud. Next step क्या है कि detection and prevention of fraud. Fraud से बचिए। अगर फ्रॉड आपको दिख रहा है तो उसको डिटेक्ट कीजिए और उसका इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कीजिए। किसको प्रोवाइड करोगे? तो to the management, to the share holder, जिसने आपको अपॉइंट किया है। Fraud is a deliberate, deliberate मतलब जानबूझ के की गई गलती, to cheat someone.
हमको अगर किसी को चीट करना है ना तो फ्रॉड हम सिस्टमेटिकली करते हैं। मतलब देखो, एरर को पकड़ना is so much easy, but fraud को पकड़ना टू मच डिफिकल्ट, क्योंकि फ्रॉड सामने वाला बहुत सोच समझ के प्लान के साथ करता है। तो फ्रॉड को हमेशा पकड़ने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, एक थरो नॉलेज चाहिए, उसके बिना आप कोई फ्रॉड चेक नहीं कर सकते या कोई फ्रॉड पकड़ नहीं सकते। क्या लिखा है देखो, fraud is a deliberate mistake committed in account with the intention to deceive others and get the personal gain. आपको क्या करना है, अपना पर्सनल बेनिफिट लेना है। Detection and fraud is more difficult. देखो लिखा भी है कि detection of fraud is more difficult than detection of error. Error को डिटेक्ट करना इज टू मच ईजी, क्योंकि वो तो मिस्टेक है ना। कोई बच्चा अगर मिस्टेक करेगा या तो फिर कोई अकाउंटेंट मिस्टेक करेगा तो टीचर कैसे फटाफट उसको पकड़ लेता है, लेकिन अगर तुम फ्रॉड कर रहे हो तो, तो उसको पकड़ने में टाइम जाएगा, ठीक है। Because the person committing the fraud, क्योंकि जो बंदा फ्रॉड कर रहा है will also try to cover it up, तो वो अपने फ्रॉड को छुपाने की कोशिश करेगा, अपनी फाइनेंशियल पॉलिसी ऐसे बनाएगा कि आपको वो फ्रॉड नज़र में ही ना आए। तो वो फ्रॉड को पकड़ने का भी जिम्मेदारी किसका होता है, ऑडिटर का होता है। कि whenever we check the accounts, हमें वो अकाउंट्स में कुछ फ्रॉड वॉड दिख रहे हैं, ऐसे कोई ट्रांजैक्शन है जो ट्रांजैक्शन की वजह से कंपनी को बहुत बड़ा लॉस होने वाला है, तो वो ट्रांजैक्शन को पकड़ने की जिम्मेदारी भी किसकी होती है, ऑडिटर को होती है। एक बार वो फ्रॉड पकड़ में आ गया तो उसके रिलेटेड जितने भी लोग होते हैं वो लोगों का रिपोर्ट भी ऑडिटर सबमिट करता है to the different different authorities, ठीक है। The auditor has to detect fraud committed so as the ensure that the financial statement give true and fair view and state the affairs and the working of results. Okay, next देखिए अदर ऑडिट्स। इसके अलावा भी कुछ छोटे छोटे ऑडिट्स होते हैं, जैसे कि internal auditing aims to examine the account, ensure that the record are properly maintain. अभी इंटरनल ऑडिट मतलब क्या होता है कि कंपनी के अंदर ही ऑडिट हो रहा है, ठीक है। जैसे छोटे छोटे ट्रांजेक्शन हो रहा है, साइड बाय साइड उसका चेकिंग भी हो रहा है, छोटे छोटे ट्रांजेक्शन हो गए, साइड बाय साइड उसका चेकिंग हो गया। इसका मतलब क्या होता है, अकाउंटेंट ने अगर सात दिन का एंट्री पास कर लिया है तो वीकली ऑडिट चल रहा है। कुछ कुछ कंपनियों में मंथली ऑडिट चलता है, बट बैंकिंग में डेली ऑडिट होता है। क्यों बैंकिंग में डेली ऑडिट होता है? क्योंकि मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक से दोपहर को तीन बजे तक बहुत सारे फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन होते हैं बैंक में, डिपॉजिट होता है, विड्रॉ होता है, डीडी इश्यू होता है, डिफरेंट डिफरेंट एफडीज होते हैं। तो ये सब जो डिपॉजिट एंड विड्रॉवल्स हो रहा है वो प्रॉपर फ्लो में जा रहा है, कितना पैसा बैंक में आया, कितना पैसा बैंक में गया, वो पर डे का स्क्वायर ऑफ करना होता है। स्क्वायर ऑफ करना मतलब क्या होता है कि to be tally, to be check करना कि सारा चीज़ बराबर है कि नहीं है, ओपनिंग कितना बैलेंस था कैश, क्लोजिंग कितना बैलेंस है, कितना पैसा आया, कितना पैसा गया, ये सब चेक करने का प्रोसेस तीन बजे के बाद नॉर्मली हर बैंक करती है। क्योंकि थ्री टू सिक्स या थ्री टू एट जो भी रिमेनिंग बैंकिंग आवर्स है उसमें कस्टमर लोग अपने पैसे डिपॉजिट या विड्रॉ नहीं करते, इंटरनल बैंकिंग सेटलमेंट ट्रांजेक्शन्स होते हैं, that's called audit.
कि एक दिन की गलती हम दूसरे दिन पे नहीं रखेंगे फॉर रेक्टिफिकेशन, वो दिन की गलती वही दिन आप रेक्टिफाई कर लीजिए, सेम डे वो रेक्टिफाई होता है, क्योंकि बैंक में ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर लॉन्ग टाइम तक अगर हमने उसको रेक्टिफाई किया तो वहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम्स हो जाएगा, ठीक है। तो बैंक में क्या चलता है नॉर्मली, डेली ऑडिट। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा है, to ensure that the assets of the concern is safeguard. Company की जितने भी असेट्स है क्या वो कंपनी के पास ही है ना कि किसी और के पास है, मतलब प्रोपराइटर ने या तो फिर बिजनेसमैन ने कंपनी के नाम पे पर्सनल असेट्स तो नहीं खरीदा है ना, ये चेक करने का काम भी ऑडिटर का है। अगर कोई कंपनी ऐसा बोल रहा है कि हमारे पास थर्टी एयर कंडीशंस है, ठीक है, एक लाख रुपए का फर्नीचर है, तो वो सारी वैल्यू का असेट्स कंपनी के प्रीमाइसिस में दिखना चाहिए, ना कि कहीं और, ठीक है। तो to safeguard the concern of the company. Next क्या लिखा है, to check if the policies and procedure laid down by the management are compliant with. मतलब कंपनी के मैनेजमेंट ने जो भी पॉलिसीज फ्रेम की है, क्या फ्रेम की है, पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स जो भी लेट डाउन किए, जो भी आपने प्लान्स बनाए, वो up to the plan company का प्रॉपर वर्किंग होना चाहिए, ठीक है। To review the operation of the concern to the report on the efficiency of the management, ठीक है। रिव्यू करने के बाद आप रिपोर्ट करोगे एफिशिएंसी ऑफ द मैनेजमेंट, कि मैनेजमेंट कितना एफिशिएंटली वो पॉलिसी के हिसाब से काम कर रहा है। नेक्स्ट क्या दिया है देखिए, नेक्स्ट है cost audit aims to the ensure that the cost statement tally with the cost record. एक कॉस्टिंग करके आपको सब्जेक्ट आता है, उसमें आपने कॉस्ट शीट बनाई होती है। कॉस्ट शीट से हम क्या फाइंड करते हैं, कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट. तो वो जो कॉस्ट शीट जब आप बनाते हो ना, तब आपने बहुत सारे कॉस्ट को ऐड या लेस किया होगा, ठीक है। तो बहुत सारे कॉस्ट को ऐड करने के बाद, अपना प्रॉफिट जोड़ने के बाद, क्या वो अप टू द मार्क है, क्या वो जो कॉस्ट स्ट्रक्चर जो बनाया है वो प्रॉपर बनाया है, वो भी चेक करने का, रिव्यू करने का काम किसका होता है, तो ऑडिटर का होता है। तो cost audit aims to ensure that the statement tally with the cost record and the give true and fair view of the cost, product, cost of production, cost of marketing of the product. And last है tax audit. Tax audit under the Income Tax Act aims to ensure that the income of the concern is computed in accordance with the provisions of the income tax. मतलब जितने भी इनकम्स है वो एज पर इनकम टैक्स के हिसाब से आपने सारी इनकम शो की है और वो इनकम पे आपने प्रॉपरली टाइम पे टैक्स पे किया होगा, ठीक है। ये सब चीज़ चेक करने का भी काम किसका होता है, ऑडिटर का होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम एरर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है आपका, एरर है। एरर, तो एरर का मीनिंग क्या होता है पहले हम वो देख लेते हैं, तो थोड़ा ध्यान से देखिए। एरर, Okay, so error, error मतलब क्या होता है? मिस्टेक्स होता है। एरर करने का मतलब ये नहीं होता है कि मेरा इंटेंशन होगा तो to cheat the company, company को चीट करना हमारा इंटेंशन नहीं था। बहुत बार क्या होता है, कोई काम करते करते एरर्स आती है। लाइक फॉर एग्जांपल मैं आपको बेस्ट एग्जांपल दूँ ना, तो अभी ये जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है ना, वो वीडियो रिकॉर्डिंग होते होते भी बहुत बार एरर हो जाती है due to some technological error. समझो यहाँ पे माइक में से ये आवाज़ आपको पहुँच नहीं रही है, तो उसको बोलते हैं टेक्नोलॉजिकल एरर, ठीक है। मतलब ये छोटी छोटी जो प्रॉब्लम्स होती है doing the work, that's called error, ठीक है। तो वो एरर को रेक्टिफाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? ऑफ कोर्स एरर को रेक्टिफिकेशन करना चाहिए, क्योंकि एरर वाला चीज़ लॉन्ग टाइम तक चलता नहीं है और वो अच्छा नहीं दिखता है। क्या लिखा है देखो अभी, error is an unintentional mistake. मतलब यहाँ पे मेरा कोई इंटेंशन नहीं था, मैं दिमाग में लेके नहीं आया था, मैं दिमाग में ये सोच के नहीं आया था कि मैं अकाउंट्स में सारा एरर्स करूँगा, जो डेबिट करना चाहिए उसको मैं क्रेडिट करूँगा। जैसे कि सेल्स का ट्रांजेक्शन अगर होता है तो सेल्स की एंट्री क्या होती है, कैश सेल होगा तो cash account debit to sale account, but मैंने गलती से क्या लिख दिया, sale account debit to cash account due to unawareness about the accounting principle. तो that's called error. Which mistake which result in misstatement of books of accounts. अगर एरर होगा तो आपका बुक्स ऑफ अकाउंट कैसा दिखेगा, मिस स्टेटमेंट दिखेगा। कैसा दिखेगा, मिस स्टेटमेंट दिखेगा। The following are types of error. तो सबसे पहले क्या लिखा है, एरर ऑफ प्रिंसिपल। आपको देख के ही पता चल गया रहेगा error of principle. Principle error का मीनिंग क्या होता है कि जब अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन में अकाउंटिंग प्रिंसिपल आपने प्रॉपरली फॉलो नहीं किए होंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे, error of principles. Error of principle occurs when the generally accepted accounting principle. चलो तो बच्चों यहाँ पे क्या याद रखोगे आप, generally accepted accounting principle, generally accepted accounting principle, इसको हम क्या बोल सकते हैं, गैप, जी ए ए पी। इसका मीनिंग क्या हुआ, generally accepted accounting principle are violated, आपने उसका पालन नहीं किया है, you are not following that, ठीक है। एक नॉर्मल अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स होते हैं कि डेटर्स को हमेशा डेबिट बैलेंस होना चाहिए, क्रेडिटर का ऑलवेज क्रेडिट बैलेंस होना चाहिए। जब ये सारे प्रिंसिपल आप फॉलो नहीं करते हो तो उसको क्या बोलते हैं कि you violated some accounting principles. Such error does not affect the trial balance. इससे ट्रायल बैलेंस अफेक्ट नहीं होगा, मतलब आपका ट्रायल बैलेंस टैली होगा बट रॉन्ग साइड या रॉन्ग अमाउंट पे। Such types of error are committed when the principle of accountancy are not observe. आपने प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटेंसी ऑब्जर्व नहीं किया है, फॉलो नहीं किया है। Such error affected the profit and loss account and the balance sheet. ये एरर क्या अफेक्ट करेगा आपका P and L account and balance sheet.
The auditor has to verify carefully, auditor को केयरफुल रहना चाहिए for detecting this type of error because this error are not disclose by the trial balance and such error are affected financial statement. Example, example देख लो, जैसे कि ट्रीटिंग रेवेन्यू एक्सपेंस, क्या लिखा है ध्यान से देखो, ओके क्या लिखा है देखो, treating revenue expense as a capital expense and vice versa. Suppose you purchase some machinery, ठीक है, तो नॉर्मली वो मशीनरी को आपको कैपिटलाइज करना चाहिए क्योंकि वो आपकी असेट्स है, लेकिन आपने क्या सोचा ये मेरा रेवेन्यू एक्सपेंस है और आपने उसको पीएनएल अकाउंट डेबिट साइड पर रिकॉर्ड कर लिया, जो तो जो क्या है गलत बात है। तो ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। तो ये क्या है, treating revenue expense as a capital expense, कि रेवेन्यू एक्सपेंस को हमने कैपिटल एक्सपेंस गिन लिया या तो फिर कैपिटल एक्सपेंस को हमने रेवेन्यू एक्सपेंस गिन लिया, वैसे वाइस वर्सा। नेक्स्ट क्या लिखा है, over and under charging the depreciation. Depreciation का अमाउंट हमने बहुत ज़्यादा चार्ज कर लिया। क्यों ज़्यादा चार्ज किया होगा? Because of error. हमें वो कितना परसेंटेज ऑफ डेप्रिसिएशन चार्ज करना चाहिए वो पता नहीं था, हमने गलती से उस पर फिफ्टी परसेंट ले लिया कोई असेट्स पे, या तो कोई असेट्स पे हमने सिक्सटी परसेंट ले लिया, but as per income tax forty percent से ज़्यादा आप कोई असेट्स पे डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं कर सकते। नॉर्मली सारे असेट्स पे डेप्रिसिएशन के रेट डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। जैसे प्लांट एंड मशीनरी पे रेट्स कितना होता है तो फिफ्टीन परसेंट नॉर्मली। अगर आपके पास फर्नीचर है तो उसका टेन परसेंट होता है। अगर आपके पास मोटर कार है तो उसका नॉर्मली फिफ्टीन परसेंट होता है। लेकिन आप ओला उबेर जैसी कंपनी हो जहाँ पे आपका बिजनेस ही है कि कार को भाड़े पे देना, तो वहाँ पे आपका थर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन अलाउ होता है, क्योंकि वहाँ पे running and maintenance of car will be more than normal businesses, ठीक है। तो वैसे डिफरेंट डिफरेंट असेट्स के डेप्रिसिएशन रेट गवर्नमेंट ने मैक्सिमम डिसाइड किए हैं, उनसे ज़्यादा आप चार्ज नहीं कर सकते, ठीक है। और उनसे कम भी चार्ज करना एक तो अच्छी बात नहीं है, मतलब डेप्रिसिएशन का rate up to the mark होना चाहिए, ठीक है। तो एक तो वो आपको चेक करना है कि ओवर चार्ज तो नहीं हो गया है ना, या अंडर चार्ज तो नहीं हो गया है ना। क्या depreciation, repairs to building debited to building account instead of repair account, repairs to building debited to building account, मतलब हमने बिल्डिंग के कॉस्ट में ही वो ऐड कर दिया, लेकिन ये तो रिपेयरिंग का खर्चा है जो एवरी ईयर होता है, और एवरी ईयर होता है तो उसको क्या बोलते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंसेस। तो वो कहाँ रिकॉर्ड होना चाहिए, पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड पे, क्योंकि पीएनएल डेबिट साइड मतलब क्या, नॉमिनल अकाउंट, और नॉमिनल का रूल क्या है, debit all expense and losses. तो आपने वहां पे लिखने की जगह पे क्या कर लिया है, आपने रिपेयर्स अकाउंट को डाल दिया था कहाँ पे, बिल्डिंग के कॉस्ट ऑफ द असेट्स में ही ऐड कर लिया। नेक्स्ट क्या लिखा है देखो, clerical error. Clerical error are the human error. ध्यान देना यहाँ पे क्या लिखा है, clerical errors are human errors which are committed in the process of the recording of financial transaction. Following are the types of clerical error. Error of omission. ये ओमिशन मतलब क्या होता है, भूल जाना, हमने वो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड ही नहीं किया। तो देखो ओमिशन मतलब भूल जाना दो टाइप का होता है, रिकॉर्ड किया या नहीं किया। नंबर वन, रिकॉर्ड किया तो हमने कुछ पार्शियल अमाउंट ही रिकॉर्ड किया, फुल वैल्यू पे रिकॉर्ड नहीं किया। फॉर एग्जांपल टेन थाउजेंड का गुड्स था, बट मैंने रिकॉर्ड कितना किया, वन थाउजेंड, मतलब नाइन थाउजेंड का जो ट्रांजेक्शन ओमिशन हो गया। नेक्स्ट होता है मैंने फुल रिकॉर्ड ही नहीं किया, फुल रिकॉर्ड नहीं किया मतलब कंप्लीट ओमिशन, ठीक है। तो देखो क्या है, error of committed by not recording the transaction in books of account. हमने ट्रांजेक्शन बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड ही नहीं किया है, is called error of omission. Omission मतलब भूल जाना। बहुत बार हम बहुत सारी चीज़ें भूल जाते हो, और जो भी प्रिंसिपल्स ऑफ अकाउंटिंग फॉलो भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, लेकिन वो कौन है, एक ह्यूमन है। तो बहुत बार हम लोग गलती से कोई अकाउंट ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करना भी भूल सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास टेन थाउजेंड परचेज के बिल है, ट्वेंटी थाउजेंड सेल्स के बिल है, शायद उसमें से दो तीन बिल को रिकॉर्ड करना भूल गया, तो that's called error of omission. Such omission may be complete और पार्शियल। अभी ओमिशन कैसा हो सकता है, या तो कंप्लीट या तो पार्शियल। कंप्लीट मतलब क्या होता है, पूरा ट्रांजेक्शन ही रिकॉर्ड नहीं हुआ है। Again I am repeating, complete omission means what, you are not recording full transaction. आपने वो बिल रिकॉर्ड ही नहीं किया, आपने वो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड ही नहीं किया in the books of account, that's called complete omission. But what do you mean by partial omission? Partial omission means हमने वो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड किया है लेकिन कुछ गलत अमाउंट पे किया होगा, कम अमाउंट पे रिकॉर्ड कर लिया है, तो दैट्स कॉल्ड पार्शियल ओमिशन, ठीक है। तो first we look complete omission, when the transaction is not recorded at all. क्या लिखा है, not recorded at all. Again I am repeating, चलो फटाफट एक बार देख लो क्या लिखा है, when the transaction is not recorded. तो आपको वर्डिंग क्या ध्यान रखना है, नॉट रिकॉर्डेड आंसर में आना चाहिए। एट ऑल, एट ऑल मतलब कहाँ पे भी, in the books of account, then it is the case of complete omission. Such omission does not affect trial balance, क्योंकि डेबिट में भी कोई इफेक्ट नहीं आया है, क्रेडिट में भी कोई इफेक्ट नहीं आया है, ट्रायल बैलेंस टैली होगा लेकिन कुछ डिफरेंट अमाउंट पे, ठीक है। Example purchase transaction not recorded at all. Next है पार्शियल ओमिशन, यहाँ पे आपने रिकॉर्ड किया है लेकिन partially. When a transaction is recorded only partially then it is partial omission. Such error affect the trial balance. Example goods purchase from creditor recorded only in the purchase book, मतलब परचेज बुक में आपने रिकॉर्ड किया है and omitted to be recorded in creditors ledger, but credit effect देना आप भूल गए हो, तो दैट्स कॉल्ड पार्शियल ओमिशन, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, error of omission can be detected. अगर ये एरर को आपको डिटेक्ट करना है तो आप कैसे डिटेक्ट करोगे, Vouching and verification through. Vouching मतलब आप बिल चेक कर लो, बिल को चेक करना मतलब वाउचिंग करना, टू वाउच, वाउचर्स।
एंड वेरिफिकेशन मतलब क्या होता है, समझो कोई असेट्स परचेज की थी, ठीक है, वो हमने रिकॉर्ड नहीं किया, तो फिजिकल वेरिफिकेशन करके गिन के देख लो। मतलब अगर बिजनेसमैन ऐसा बोल रहा है कि उसके पास टेन एयर कंडीशंस है, तो टेन एयर कंडीशन फिजिकली दिखने भी चाहिए। बट अकाउंट्स में समझो लिखे है गलती से एट एयर कंडीशन, तो दो रिकॉर्ड नहीं हुए ना, तो हो गया ना डिटेक्शन बाय वेरिफिकेशन। फिर लेजर स्क्रूटिनी, लेजर स्क्रूटिनी मतलब क्रेडिटर या डेटर से जो भी माल हमने परचेस किया है या सेल किया है, तो उनसे एक्सटर्नल पार्टी कंफर्मेशन मंगवा लो। एक बार क्रेडिटर को भी बोलो आपने हमें जितना भी माल सेल किया था उसका हमें हमारा लेजर अकाउंट दे दो। ये लेजर अकाउंट दे दो मतलब क्या, confirmation of the record by the सामने वाली पार्टी, मतलब क्रेडिटर। मतलब हमने क्रेडिटर को कॉल करके पूछ लिया कि लास्ट ईयर में हमारा कितना क्रेडिट परचेज था, एक बार हमें आपके साइड से भी भेज लो, क्योंकि उनके लिए सेल होगा तो वो हमारे लिए क्या होगा, परचेज। तो that's called ledger scrutiny. आप एक दूसरे का लेजर टैली करने की कोशिश कर रहे हो। एंड लास्ट है बैलेंस कंफर्मेशन, जो मैंने आपको बताया कि थर्ड पार्टी से आप फ़ोन करके बैलेंस कंफर्मेशन भी करवा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे तुम्हारा Error of Omission खत्म हो रहा है। एक और बार Error of Omission आप देख सकते हो। दो टाइप के Error of Omission होते हैं, complete omission and partial omission. Complete omission मतलब क्या होता है, when a transaction is not recorded in books of account at all. कोई भी बुक्स ऑफ अकाउंट में आपने डेबिट में या क्रेडिट में वो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड ही नहीं किया है, that's called complete omission. But partial omission, partial omission मतलब क्या होता है, आपने रिकॉर्ड किया है बट डेबिट में किया होगा या क्रेडिट में किया होगा, कोई भी एक साइड रिकॉर्ड नहीं किया है, ठीक है, तो that's called partial omission. एक इफेक्ट दिया दूसरा इफेक्ट नहीं दिया। मतलब नॉर्मली अकाउंट्स में आपने सीखा होगा कि जितने अमाउंट का डेबिट होता है उतने अमाउंट का क्रेडिट होना चाहिए, बट आपने डेबिट रिकॉर्ड किया तो क्रेडिट भूल गए हो, क्रेडिट रिकॉर्ड किया तो डेबिट भूल गए हो, तो that's called partial omission. ये एरर को हम डिटेक्ट कैसे करेंगे, फाइंड कैसे करेंगे, तो to vouching and verification, number second method, ledger scrutiny, and number third balance confirmation, ठीक है। सो यहाँ पे तुम्हारा एक टॉपिक खत्म होता है, Error of Omission. चलो नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ा जाए। तो देखो एरर को है ना थोड़ा सा डायग्राम फॉर्म में भी हम थोड़ा कंप्लीट करके, ताकि हमें पता चले कि एरर में कितने टाइप्स ऑफ एरर हमें पढ़ने हैं। तो error is an unintentional mistake, ये हमने पहले भी देखा था कि एरर क्या है, एक अनइंटेंशनल मिस्टेक, मतलब मेरा इंटेंशन नहीं है कि मैं अकाउंट्स में गलती करूं, लेकिन क्या यही उम्र है, कर ले गलती से मिस्टेक। वो भी आपने गाना सुना होगा, तो बस वो यहाँ अप्लाई हो गया कि गलती से मिस्टेक हो गई है ना, क्योंकि वो नया नया अकाउंटेंट है या तो फिर उसके लिए वो ट्रांजेक्शन नया है, फर्स्ट टाइम बेचारा रिकॉर्ड कर रहा है, तो कुछ ना कुछ मिस्टेक होती रहती है। और हम ह्यूमंस है, कोई इंसान परफेक्ट नहीं होता है, वो भी चीज़ याद रखना। तो अगर इंसान परफेक्ट नहीं होता है तो ये तो भाई ट्रांजेक्शन है, और वो भी रिकॉर्ड कौन कर रहा है, एक इंसान ही कर रहा है ना, तो गलतियाँ होते रहती है। अगर गलती होगी तो उसको मिस्टेक कीजिए, उसको सुधार दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
तो which result in the misstatement of the books of account. The following are the types. कितने टाइप्स की एरर होती है? तो दो type, error of principle and clerical error. Principle error का मतलब क्या होता है? जहाँ पे तुमने अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन के जो प्रिंसिपल्स है, जो मेथड्स है, जो rules and regulation frame by different different authorities, वो आपने फॉलोअप नहीं की है। नेक्स्ट है CLERICAL ERROR, error of omission जो हमने अभी जस्ट कंप्लीट किया था, फिर एरर ऑफ कमीशन, फिर मैथमेटिकल एरर मतलब totalling error, casting error, posting error, फिर compensating error and error of duplication. तो टोटल इतने टाइप की एरर पढ़नी है। तो टोटल कितने टाइप की एरर है? चार टाइप की एरर है। मतलब आपको कैसे याद रखना है कि एरर एक परिवार है, ठीक है, एरर पिताजी है, उसके दो बेटे हैं, एक एरर ऑफ प्रिंसिपल, एक CLERICAL ERRORS. अभी पिताजी के दो बेटे थे, उसमें से बड़ा बेटा, छोटा बेटा, छोटे बेटे के चार बेटे हुए। कौन से कौन से? Error of omission, error of commission, compensating error and error of duplication. ठीक है, चलो नेक्स्ट आगे जाते हैं हम। ये हमने जस्ट अभी कंप्लीट किया error of principle. Error of principle में क्या होता है कि error of principle occurs when the generally accepted accounting principle are not follow, violated कर लिया है, गैप आपने फॉलो नहीं किया है। जस्ट थोड़े टाइम पहले ही मैंने आपको पढ़ाया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आगे। CLERICAL ERRORS हमने जस्ट कंप्लीट किया, उसमें हमने क्या देखा था? सबसे पहले एरर ऑफ ओमिशन। दो टाइप के एरर्स होते हैं ओमिशन में, complete omission, partial omission. Complete omission मतलब फुल ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड नहीं किया है, डेबिट साइड भी रिकॉर्ड नहीं हुआ, क्रेडिट साइड भी रिकॉर्ड नहीं हुआ। पार्शियल ओमिशन मीन्स हमने रिकॉर्ड किया है, थोड़ा डेबिट में रिकॉर्ड कर लिया है बट क्रेडिट में रिकॉर्ड करना भूल गए हैं, that's called partial omission. Check कैसे करोगे उसको? तो vouching and verification, ledger scrutiny and balance confirmation. चलो अभी आगे जाते हैं, एरर ऑफ कमीशन, ये हमारा न्यू एरर है, एरर का part number two, error of commission. तो the error which are committed while posting a transaction are called error of commission. मतलब पोस्टिंग करने में आपने एरर कर ली तो that's called error of commission. तो error of commission are divided into three parts. देखो, error of commission are divided into three parts. Number one, casting और टोटलिंग एरर, टोटल करने में गड़बड़ कर ली, ठीक है। तो casting error are committed while taking the total और carry forwarding the balance in the day book और ledger account. Example, total of sale book calculated as rupees ten thousand instead of nine thousand. नौ हज़ार की जगह दस हज़ार ले लिया, या तो वो कैरिड डाउन ब्रॉड डाउन में अमाउंट चेंज हो गया, कैरिड डाउन में लिखा था टेन थाउजेंड, ब्रॉड डाउन होते होते वन थाउजेंड हो गया, तो that's called casting error.
नेक्स्ट है posting error. Posting error may be occurred by the way of posting wrong amount. Example, posting rupees one thousand instead of rupees hundred, हजार रुपया पोस्टिंग कर लिया, बराबर है, सौ रुपये की जगह पे। Posting of the wrong side, example posting on debit side instead of credit side, debit side की जगह पे वो चीज़ आपने क्रेडिट साइड पे लिख ली। For example all expenses are debit, all income are credit, ऐसा होता है एज पर नॉमिनल अकाउंट। आपने क्या कर लिया, आपने ऐसा किया, सेल्स को रिकॉर्ड कर लिया डेबिट साइड, परचेज को रिकॉर्ड कर लिया क्रेडिट साइड, तो that's called posting error. Posting of mister A's account instead of mister B account, कोई और पार्टी को डेबिट या क्रेडिट कर लिया, ए की जगह पे बी का नाम लिख लिया या तो बी की जगह पे सी का नाम लिख दिया, ठीक है। तो वैसे ये एरर्स होते रहती है। Recording error, recording error are occur which which are neither casting error nor posting error. ये कास्टिंग एरर भी नहीं है, पोस्टिंग एरर भी नहीं है, they are the basis error of passing accounting entries. Example, recording a sale transaction as a purchase transaction, आपने ट्रांजेक्शन को ही रॉन्ग रिकॉर्ड किया, ठीक है। सेल्स को आपने परचेस ट्रीट किया है, परचेस को आपने सेल्स ट्रीट किया है, इनकम को आपने एक्सपेंस ट्रीट कर लिया, एक्सपेंस को आपने इनकम ट्रीट कर लिया, तो that's called recording of error. तो टोटल कितने टाइप के एरर होते हैं? तो एरर ऑफ कमीशन में तीन टाइप के एरर होते हैं। Number one casting error, that is called totalling error, number second posting error and number third recording error. Casting error का मतलब क्या होता है? तो कास्टिंग एरर मतलब जब तुम टोटल करने में कुछ गड़बड़ करते हो तब। पोस्टिंग एरर मतलब, पोस्टिंग का मतलब ये होता है the carried down brought down, या तो फिर कुछ अमाउंट जब तुम पोस्ट कर रहे हो, रिकॉर्ड कर रहे हो, तो आपने गलत अमाउंट से रिकॉर्ड कर लिया। Number second, number third recording of error. Recording of error मतलब क्या होता है, जहाँ पे आपने ट्रांजेक्शन को ट्रीट गलत किया है, सेल्स ट्रांजेक्शन को परचेज गिन लिया, परचेज को आपने सेल्स गिन लिया, एक्सपेंस को इनकम गिन लिया, इनकम को एक्सपेंस गिन लिया, ठीक है। चलो ये सब error, such error affected the trial balance, ये एरर से ट्रायल बैलेंस अफेक्ट होगा डेफिनेटली, टोटलिंग गलत हो गई है। Posting error, A and B which are affected the trial balance while C will not affect trial balance, मतलब पोस्टिंग, ये casting error and posting error affect करेगा ट्रायल बैलेंस को, लेकिन ये सी वाला अफेक्ट नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि अमाउंट तो रिकॉर्ड हुआ है लेकिन रॉन्ग साइड हुआ है, उससे ट्रायल बैलेंस टैली तो हो जाएगा but effect of accountancy will be wrong. Such error do not affect the trial balance, क्योंकि आपने टेन थाउजेंड का परचेस लिखा है बट क्रेडिट साइड, और टेन थाउजेंड का सेल्स लिखा है लेकिन डेबिट साइड, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
Error of commission can be detected through ledger scrutiny. Number one, first method, ledger account में जा जाके चेक कीजिए। Like for example purchase account check कीजिए, सेल्स अकाउंट चेक कीजिए, डेटर का अकाउंट चेक कर लीजिए, कोई इनकम अकाउंट रिकॉर्ड कर रहे थे तो वो इनकम का अकाउंट चेक कीजिए, एक्सपेंस अकाउंट चेक कीजिए। हर एक ट्रांजैक्शन में हर एक अकाउंटिंग हेड का आपने एक लेजर अकाउंट बनाया होगा, हर लेजर अकाउंट को चेक कीजिए। Number first method. Second method क्या है? Balance confirmation from party. Outsider से कंफर्मेशन रिपोर्ट ले लीजिए कि हमने आपको जो माल बेचा था कृपया करके उसका रिकॉर्ड हमें दीजिए कि पूरे साल में आपने हमसे कितना माल परचेज किया है, ठीक है, या कितना माल हमें बेचा है। तो that's called balance confirmation from the parties. Next है रेशियो एनालिसिस। बहुत सारे रेशियोज होते हैं, ठीक है। रेशियो एनालिसिस का मतलब क्या होता है? परसेंटेज में निकालिए। जैसे कि लास्ट ईयर अगर मेरा सेल्स फिफ्टी परसेंट था तो ये साल मेरा सेल्स बढ़ के फिफ्टी फाइव होना चाहिए, लेकिन समझो ड्रेस्टिकली वो एकदम ही चेंज होके एटी परसेंट हो गया तो मतलब कुछ ना कुछ एरर है, क्योंकि आपको एक अंदाज़ा तो होता है ना कि पिछले साल जितना सेल्स था ये साल उससे फाइव परसेंट ही बढ़ने वाला है, अचानक इतना सारा कैसे बढ़ गया, ठीक है। तो वो बोलते हैं रेशियो एनालिसिस, या तो comparison of the previous year figure. Previous year के फिगर्स को आप कंपेयर कीजिए फ्रॉम द करंट ईयर, कि हर बिजनेसमैन जब बिजनेस करता है तो उसके पास प्रीवियस ईयर के रिकॉर्ड होते हैं। प्रीवियस ईयर के रिकॉर्ड देख के हम फ्यूचर एक्सपेक्टेड कर सकते हैं। जैसे आपके पास भी होगा, आपका रिजल्ट इतने सालों से एग्जाम दे रहे हो तो एक प्रीवियस ईयर के परफॉर्मेंस से आप करंट ईयर का परफॉर्मेंस थोड़ा बहुत जज कर सकते हो, या तो फाइव परसेंट अप होगा या तो टेन परसेंट अप होगा, डिपेंडिंग अपॉन योर एफर्ट्स, ठीक है। बट उससे एकदम ही ज़्यादा अप या लेस हो सकता है क्या? नहीं। वैसे ही सेम बिजनेस में भी होता है कि प्रीवियस ईयर के फिगर को हम कंपेयर करेंगे from the current year's figure, ठीक है। चलो next, compensating error. Compensating error मतलब क्या होता है? एक एरर दूसरी एरर को कंपनसेट कर रही है। अगेन I am repeating, जब एक एरर दूसरी एरर को कंपनसेट कर रही है, दैट्स कॉल्ड कंपनसेटिंग एरर, ठीक है। इससे तुम्हारा ट्रायल बैलेंस अफेक्ट नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, मैंने वन थाउजेंड का एक्सपेंस नहीं रिकॉर्ड किया और मैंने वन थाउजेंड की इनकम भी रिकॉर्ड नहीं किया, हो गया ना दोनों कंपनसेट, ठीक है। तो देखो क्या लिखा है, when two or more error are committed in a such a way that the effect of one error is cancelled or nullified by the other, then such error are called as compensating error. जब दो या दो से ज़्यादा एरर हो जाती है, समझो एक एरर दूसरी एरर को छुपा रही है, कंपनसेट कर रही है, या तो उसकी इफेक्ट नलीफाई कर रही है, नलीफाई मतलब जीरो कर रही है, then it is called as compensating error. In short, one error cancel the effect of another error. Sir आसान भाषा में बताओ ना, अरे एक गलती दूसरी गलती को छुपा रही है, that's called compensating error. They do not affect the trial balance. Examples देख लो, ध्यान से देखिए, if one sales bills of rupees fifty thousand, समझो पचास हजार का एक बिल था, is not recorded, simultaneously one purchase bill of rupees same amount that is fifty thousand is also not recording, तो हो गया ना आपस में कंपनसेट। पचास हजार का सेल भी नहीं लिखा, पचास हजार का परचेस भी नहीं लिखा। अगेन I am repeating, पचास हजार का परचेस भी रिकॉर्ड नहीं हुआ है, पचास हजार का सेल्स भी रिकॉर्ड नहीं हुआ है, तो दोनों आपस में हो गया कंपनसेटिंग। यस, इससे ट्रायल बैलेंस को कोई खतरा है, कोई इफेक्ट होगा नहीं होगा, बट अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में तो प्रॉब्लम हो गया ना, क्योंकि आपने वो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड ही नहीं किया। और एज पर द रूल क्या होता है, all accounting transaction should be recorded in the books of accounts. ठीक है, are not affected or not recorded, they are called as compensatory error. It does not impact on the trial balance as the omission of the sale bill has been compensated by omission of the purchase bill. Sales bill का error purchase bill के साथ compensate हो गया है। If the total of the purchase account is cast short by 1000 but the same time total of the wage account has been overcast by 1000, the effect of the first error is nullified by the error as the far agreement of the trial balance is concerned. ठीक है, मतलब आपने यहाँ पे क्या किया था, परचेस अकाउंट का शॉर्ट गिर रहा है वन थाउजेंड का और वेजेस अकाउंट में वन थाउजेंड रुपीज आपने एक्स्ट्रा लिख लिया है, तो भी आपका ट्रायल बैलेंस टैली होगा। मतलब परचेस का एरर वेजेस के एरर के साथ कंपनसेट हो गया, तो that's called compensating error. Compensating error are to be detected through, again repeating, ledger scrutiny, balance confirmation from the party and vouching. Vouching मतलब बिल चेक कर लो, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। ठीक है, सबसे आसान और सबसे easy number four, error of duplication. देखो नाम में ही काम है, डुप्लीकेशन मतलब दो बार रिकॉर्ड कर लिया, तो that's called error of duplication. तो एक बार एंट्री आपको क्या करनी होगी, रेक्टिफाई करनी होगी। ठीक है, such error arise when the entry is recorded twice. क्या लिखा है, such error is arise when the entry is recorded twice. Twice मतलब दो बार लिख लिया है in the books of accounts. Such error does not affect the trial balance, क्योंकि एंट्री तो बराबर पास की है, लेकिन एक बार नहीं दो बार पास की है। जबकि हमको पास कितनी बार करनी चाहिए थी, only and only one time. ठीक है, such error do not affect the trial balance because both debit and credit effect are pass correctly. मतलब तुमने डेबिट में भी करेक्ट लिखा है, क्रेडिट में भी करेक्ट लिखा है, लेकिन ट्वाइस लिख लिया है, कॉपी पेस्ट। जब ट्रांजेक्शन हम क्या करते हैं, कॉपी पेस्ट, क्योंकि हमारे अकाउंटिंग में रियल लाइफ में क्या चलता है, कॉम्प्यूटराइज बेस्ड अकाउंटिंग सिस्टम।
जिसमें हम सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं डिफरेंट डिफरेंट, जैसे सैप हो गया, एक्सेल हो गया, टैली हो गया, ये सब में सेम एंट्री है। अगर आपको बार बार रिकॉर्ड करनी है तो आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो। For example salary of employee, हर महीने का सैलरी सेम होता है नॉर्मली एवरी ऑर्गेनाइजेशन में, बराबर है। तो 12 महीने की जगह पे मैंने 13 महीना रिकॉर्ड कर लिया, copy paste copy paste copy paste करके, तो उसको बोलते हैं error of duplication. Example, goods purchase from mister S rupees one thousand recorded twice, दो बार रिकॉर्ड कर लिया है। Debit note issued by client for the faulty material supplied of book record twice, ठीक है। Error of duplication can be detected through, error of duplication detect कर सकते हो, कैसे कर सकते हो? तो number one ledger scrutiny, number second balance confirmation from the party and number third vouching. मतलब देखो आपने अभी तक क्या नोटिस किया कि जितनी भी एरर है ना उसको फाइंड करने की, उसको डिटेक्ट करने की तीन ही टेक्निक बार बार रिपीट हो रही है। Number one ledger scrutiny, number second balance confirmation from the party, number third vouching या वेरिफिकेशन। अगर पीएनएल वाली आइटम है तो वाउचिंग, बैलेंस शीट वाली आइटम है तो वेरिफिकेशन। अगेन क्या बोला मैं, पीएनएल वाली आइटम होगी तो आप क्या लिखोगे, वाउचिंग। बैलेंस शीट वाली आइटम होगी मतलब डेटर होगा, क्रेडिट सेल होगा, ऐसा सब होगा तो तो वेरिफिकेशन या तो एक्सटर्नल पार्टी कंफर्मेशन, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है तुम्हारा detection of errors of trial balance does not tally, ठीक है। Auditors should following procedure if requested to the help to detection of error when the trial balance does not tally. जब तुम्हारा ट्रायल बैलेंस टैली नहीं होता है, क्योंकि फाइनल अकाउंट बनाने से पहले क्या बनाना होता है, ट्रायल बैलेंस। जब तक ट्रायल बैलेंस टैली नहीं होगा, ट्रायल बैलेंस में डेबिट साइड होती है, क्रेडिट साइड होती है, दोनों ही टैली होनी ही चाहिए। अगर debit and credit different amount show कर रहा है तो आप फाइनल अकाउंट की तरफ आगे नहीं बढ़ सकते। You can not move on the final account. Final account आप बना ही नहीं पाओगे if trial balance are not tally. तो समझो कोई सीए है, उसके बाद ऐसा आ गया क्लाइंट का रिपोर्ट जिसमें ट्रायल बैलेंस टैली नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, first we have to try कि that trial balance will be tally. हमको ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारा ट्रायल बैलेंस क्या हो जाए, टैली हो जाए। टैली करने की क्या क्या मेथड्स है वो देखते हैं। तो check the total both the side of trial balance. सबसे पहले तो एक आम इंसान की तरह हम टोटल चेक करेंगे, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कास्टिंग एरर, मतलब टोटल करने में गड़बड़ कर ली है, ठीक है। The difference may due an error while taking the totals of the amount column, match the nature and the balance of account. Check that the accounts which should be normally shown the debit balance, मतलब जो डेबिट में लिखना चाहिए डेबिट में लिखा है, मतलब ट्रायल बैलेंस के डेबिट में क्या क्या होता है, एक्सपेंस एंड असेट्स।
उसके अलावा और कुछ दिखना नहीं चाहिए। Have the debit balance and account which should be normally shown as credit balance. Trial balance के क्रेडिट साइड पे क्या होता है, लायबिलिटीज एंड इनकम, क्योंकि all assets are debit balance, all expense are debit balance, all liabilities are credit balance, all incomes are also credit balance. तो ये होता है ट्रायल बैलेंस, ठीक है। तो जब डेबिट क्रेडिट की सारी चीज़ें प्रॉपर वे में लिखी होगी तो वो टैली होना चाहिए। समझो प्रॉपर वे में नहीं लिखी है, डेबिट में जिसको लिखना चाहिए था उसको आपने क्रेडिट में लिख लिया है, क्रेडिट में लिखना चाहिए था उसको आपने डेबिट में लिख लिया है, तो देखो ऐसा हो गया क्रॉस, बोले प्रॉपर वे में वो टैली नहीं हो रहा है, तो उसको रेक्टिफाई कीजिए और टैली करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। Assets of such, assets of such cash, plant and machinery, debtor etcetera shown the debit balance, ये सब डेबिट में दिखना चाहिए, not a credit balance. Liabilities such as share capital, reserves, loans, creditors, provisions shows the credit balance and not a debit balance, ये सब क्रेडिट में लिखना चाहिए, डेबिट में नहीं लिखना चाहिए। Income such as sale shows the credit balance, not debit balance, income को क्रेडिट में लिखना चाहिए, डेबिट में नहीं लिखना चाहिए। Expense such as purchase, salary etcetera shows the debit balance, not a credit balance. Check the total of ledger account, सारे लेजर अकाउंट का टोटल चेक कीजिए, क्योंकि ट्रायल बैलेंस के भी पहले क्या बनता है, लेजर। अगर लेजर से भी बात नहीं बनी तो जर्नल चेक कीजिए, जर्नल से भी बात नहीं बनी तो डॉक्यूमेंट्स चेक कीजिए कि सब डॉक्यूमेंट बराबर बराबर बना है ना। बहुत बार क्या होता है, डॉक्यूमेंट गलत बना है, वहाँ पे अमाउंट गलत लिखा है, जर्नल में अमाउंट गलत आ गया, जर्नल में अमाउंट गलत आ गया, लेजर में भी गलत आएगा, लेजर में गलत आएगा, ट्रायल बैलेंस टैली नहीं होगा। वैसे so check the total of the ledger account also, check the opening balance into the ledger from the trial balance of last year, वो C D B D carried down brought down proper way में हुआ है या नहीं हुआ है। Check the closing balance of the ledger account with the trial balance and last check whether the debit and credit of total of each journal entry are same, मतलब जितने अमाउंट से डेबिट है उतने अमाउंट से क्रेडिट होना ही चाहिए। अकाउंटेंसी का सबसे फर्स्ट रूल है, जितने अमाउंट का हम डेबिट रिकॉर्ड कर रहे हैं उतने अमाउंट का हमें क्रेडिट रिकॉर्ड करना ही है। If debit and credit both are different amount then तुम्हारा ट्रायल बैलेंस कभी भी टैली नहीं होगा। आपको डेबिट क्रेडिट जब भी जर्नल एंट्री पास करते हो 100% चेक कीजिए क्या दोनों डेबिट क्रेडिट मैच हो रहे हैं, मैच नहीं होगा that means कुछ सस्पेंस है। तो चलो यहाँ पे तुम्हारा error topic will be over, ठीक है। हमने फुल फ्लैज एक एरर टॉपिक कंप्लीट किया। ये टॉपिक में क्या क्या था तो एक मिनट के लिए हम वो डायग्राम देख लेते हैं, ठीक है। चलो देखिए, एरर में हमने क्या क्या पढ़ा, तो एरर ऑफ प्रिंसिपल पढ़ लिया, उसके बाद हमने पढ़ा CLERICAL ERRORS. CLERICAL ERRORS के चार टाइप होते हैं, मतलब एरर, एरर के दो बेटे, एक बेटी एक बेटा, ठीक है। मतलब बाप ने दो गलती की, एक बेटी एक बेटा, बेटा बाप से भी बड़ा निकला, उसने चार गलती की, ठीक है। कौन सी चार गलती, तो error of omission, error of commission, compensating error and error of duplication. तो हमने आज पूरा एरर टॉपिक ओवरव्यू खत्म कर लिया है, डिटेल में एक्सप्लेन कर लिया है। प्लीज़ चैनल पे जाइए, सब्सक्राइब कीजिए और, और वीडियो के लिए बने रहिए।